रमशकार दोस्तों क्लिनिकल नर्सिक प्रेक्टिस के स्किल्स के आज की क्लास के अंदर हम बात करेंगे लंक्स औसकल्टेशन डमी इसकी यह आपका समय डमी अवेलेबल है और इस डमी पर हमारे आपलाइन के स्टुडेंट्स तो प्रैक्टिस करते हैं विबिन प्रकार की साउंड को लिसन करने की कोशिश करते हैं यहां पर मैं आप लोग के सामने डमी अवेलेबल कर रहा हूं किस बेस के उपर के नॉर्मली जो अबनॉर्मलेटी ऑफ साउंड होती है वो कौन-कौन सी होती है जो जनरल जो एक्जाम में पूछे जाती है सबसे पहले अगर हैं और बात करें तो साउंड होती है ज्ली ंर करते हैं में इंस्प्राइशन करते हैं तो यहौन चांड था-ई-वेलीग साउंड की विजिंग को हम बोलते हैं एक प्रकार से musical sound इट मीन्स अगर जब हम inspiration करते हैं expiration करते हैं तो मतलब inspiration के time पे कम density की सुनाई देगी लेकिन expiration के time पे ज़्यादा density की आवाद सुनाई देगी तो ये musical sound पैदा होती है आप इस स्टेटोस्कोप के द्वारा lung suscultation machine पे विबिन different areas पे आप assess करके आप इस सारी sound को पहचान भी सकते हैं क्योंकि आने वाले time पे नौर साइट exam में may be possible कि वो online videos के sound में sound भी देदेगा headphone लगा देगा और आपको पहचाना पड़ेगा ये कौन सा sound है और next number पर बात करें आगे के तरफ तो विबिन प्रकार के sound होती है कि low pitch sound के में रॉंकाई sound और रॉंकाई एक low pitched sound के अंदर countable होती है pitch का मतलब क्या होता है pitch का मतलब होता है number of vibration per minute in the sound next number पे आपके पास में अगर बात करें तो statora sound होती है जो high pitched value की sound होती है थेंक यू दोस्तों जय भारत जय उतकर्ष और happy दिपावली